नए वीवर्स जल्दी से सेलेप्स फॉर्ड स्टाइल को सब्सक्राइब तो कर लो और बगल की घंटी दबा कर आल पर क्लिक जरूर कर देना दोस्तों अकसर बॉलिवुड स्टार्स फिल्मों में अपने जबरदस्त एक्शन से फैंस को अपना दिवाना बना लेते हैं लेकिन इन में से ज़ादा तर एक्शन सीन्स वी एफेक्स के जरिये या फिर किसी स्टन्ट मैन के द्वारा फिल्माए जाते हैं लेकिन बॉलिवुड में कुछ सुपर स्टार्स ऐसे भी हैं जो की एक ट्रेंड फाइटर हैं नमस्कार दोस्तों सुपर स्टार्स के हमने बात करी वो फिल्मों में आने से पहले ही कराटे में ब्लैक बेल्ट हासिल कर चुके हैं और आज अपनी फिल्मों में अपने फाइट सीन बिना किसी की मदद से खुद ही करते हैं इस वीडियो में आज हम आपको कुछ ऐसे ही सितारों के बारे में बताने जा रहे हैं जो मार्शल आर्ट्स में एक्सपर्ट हैं और ब्लैक बेल्ट हासिल कर चुके हैं बॉलिवुड अभिनेता अक्षे कुमार फिल्मों में अपने जबरदस्ट एक्शन सीन्स के लिए जाने जाते हैं फिल्मों में आने से पहले वो मार्शल आर्ट में बतार टीचर काम किया करते थे अक्षे कुमार की एसी कोई action film नहीं है जिसमें उन्होंने martial art का इस्तेमाल न किया हो जब वो कोई star नहीं थे तब वो self defense की training दिया करते थे अक्षे कुमार के पास दो black belt है martial arts में उन्हें त्वाइकॉंडो और मुए थाई में black belt मिला है कराटे में अक्षे कुमार के पास 6th degree black belt है बॉलिवुट के सिंगं कहे जाने वाले अजे देवगन वैसे तो हमेशा शान्त दिखते हैं लिकिन जब बात action की आती है तो वो इसमें भी किसी से पीछे नहीं है अजे देवगन भी बॉलिवुट फिल्म इंडस्ट्री में आने से पहले कराटे में बड़ा मुकाम हासिल कर चुके हैं जी हां, मार्शल आर्टिस्ट के योगदान के लिए अजे देवगन को साउथ कोरिया के त्वाइकॉंडो मास्टर ने black belt से सम्मानित किया था बॉलिवुट अभीनेता जैकी श्रोफ के बेटे टाइगर श्रोफ अपने जबरदस्ट स्टंट के लिए जाने जाते हैं बहुत कम लोग जानते हैं कि ताइगर श्रोफ 14 साल की उम्र से मार्शल आर्ट सीख रहे हैं साथ ही वो मार्शल आर्ट्स के कई सारे फॉर्म्स भी जानते हैं वो मार्शल आर्ट्स के साथ साथ कुंगफू में भी महारत हासिल कर चुके हैं टाइगर तुएकॉंडो में फिफ्ट डिग्री ब्लैक बेल्ट हासिल कर चुके हैं बॉलिवुड अभिनेता विद्यूत जामवाल का नाम दुनिया के सबसे बड़े मार्शल आर्टिस्ट्स में से एक है और आज पुरे देश में उनके काफी फैंस हैं विद्यूत अपनी शांदार फाइटिंग सीन्स और अपने स्टंट की वज़ा से जाने जाते हैं विद्यूत ने महस तीन साल की उमर में पलककड के आश्रम में रहते हुए कलरी पायट्टू मार्शल आर्ट स्टाइल की ट्रेनिंग शुरू की थी विद्यूत इसके अलावा जिमनास्टिक और जियू जित्सू में भी माहिर हैं बता दें कि विद्यूत ने जिमनास्टिक औ का एक्शन में भी माहिर हैं वो मार्शल आर्ट्स की कुम्फू शैली में ब्लैक बेल्ट जीच चुके हैं दोस्तो सेलेब्रिटीस से जुड़ी ऐसी ही हैरान कर देने वाली खबरें आपको चाहिए तो बस बने रहे आप हमारे चैनल सेलेब्स फॉल स्टाइल में इस वीड आपसे अगले वीडियो में धन्यवाद